आप सबी को मेरा अपनाम हर्बल रेमिडी जनेचा स्टेजर माप का स्वागत है मित्रो आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे एक रख्ष हैं प्लावर होते हैं यह सी प्रकार से इसके अरेंच होते हैं और और मित्रो आज हम औस्दियगुनों की चर्चा करेंगे ये शीचल इसी फैमिली का मेंबर है विभिने प्रकार के फिनोलिक कंपाउंड्स प्लावनाइड स्टैनिंस स्टिग्मस्ट्रोल एपीजैनिन बीटा आइनिन आधी घटक इसके अंदर पाया जाते हैं और मुखे रूप से ये पित्त के समन के लिए इस्तमाल में किया जाने वाला प्ला इसके फूल इखटे कर लीजिए और 200 मिलिल्ल्टर पानी को गरम कर लीजिए और उसके अंदर इसके फूल डालने हैं डारेक्ट हीटिंग नहीं करनी है डारेक्ट बॉयलिंग नहीं करनी है और जब वो पानी ठंडा हो जाए तो उसको चान कर उप्योग में लाइए 15-20 ml ए इसके पत्र सूजन को कम करने के लिए और घाव को भरने के लिए उप्योग में आते हैं शरीर के टॉक्षिंस को धिर धिरे रिमूव करता है एंटि हिस्टामिनिक एक्टिविटी यानि कि हिस्टामिन को कम करने का कारिये भी करता है शरीर का सोधन करता है और एलर्जिक एक どうぞ देख रहे होंगे इसकी छाल का काढ़ा बनाकर आप सेवन करेंगे तोMusic-प्रकार के gastric disorders को सई करता है और urinogenital disorders को भी ठीक करने का कर्य करता है साथियों इसकी छाल का हमें धीमी दीमी आज पर बनाना है 5 ग्राम इसकी आप छाल ले लिजे 5 ग्राम इसकी छाल इखता करके उसका काड़ा बनाकर और उसमें सैध मिला कर हमें एसे करना है विभिन्य परकार के Metabolic disorders को ठीक करता है और पेट में पुराना अगर constipation हो हमारी intestine में infection हो या intestine के अंदर खिचाओ के कारण पेट के अंदर खिचाओ के कारण stomach के अंदर worms के कारण किसी भी परकार का या pain inflammation या सूजन है तो उसको दूर करने के लिए आपको इसका काढ़ा पीना चाहिए और स्वाध अनुसार उसमें आप सैद मिलाकर भी 7 कर सकते हैं इसके जो बीज होते हैं उसके बीज का उपयोग आप natural binder के रूप में करते हैं इसके बीज को भिगा दीजे इसको बीज को पानी में भिगाने के बाद आप देखेंगे कि गमी material हमें प्राप्थ होता है उस गमी material को हम टैबलेट में pharmaceutical aid के लिए binder की form में इस्तमाल कर सकते हैं जो कि बहुत ज्यादा सेफ होता है इफेक्टिव होता है और किसी भी परकार का constipation cause नहीं करता है जनरली हम देखेंगे कि टैबलेट के बाइंडर के रूप में इस्तमाल किया जाने वाला अकिश्या गम कोंस्टिपेशन की problem cause करता है जबकि इसका जो गम होता है वह कोंस्टिपेशन की problem नहीं cause करता है बहुत ज्यादा effective और सेफ होता है pharmaceutical aid के लिए आप उसको उपयोग में ला सकते हैं बाइंडर नैच्ट्रल बाइंडर का यह कारे करता है highly effective भी है साथियो सीचल पीनेसी फैमिली का यह member है इसके flowers इसके leaves इसकी छाल इसकी बीज सभी ओस्जेगुनों के लिए उपयोग में आते हैं और इसकी छाल इसके फूल और इसके पत्र का काढ़ा hormones को regulate करने का कारे करता है menstrual flow को regulate करने का कारे करता है natural immunagogue का यह कारे करता है इसकी छाल का decoction infertility के समझा को भी दूर करने का कारे करता है पांच ग्राम से ज्यादा एक समय में इसका सेवन नहीं करना चाहिए excess मात्रा में सेवन करने से यह problem cause कर सकता है नित्रों pregnancy के समय भी इसका ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए abortion का खत्रा बन जाता है इस प्रकार से safety के साथ आप इसको अपने जीवन में उपयोग में लाए अनीमिया की का अनीमिया को दूर करता है बढ़ाता है arthritis को दूर करने का करता है पित्त का समन करता है muscular pain हो neuralgia हो, mildgia हो, nerves का pain, muscle का pain सभी प्रकार के pain को दूर करने का कारे करता है small intestine में या पेट में worms के कारण या किसी भी कारण से अगर दर्द हो रहा हो उसके भी समन का यह कारे करता है काफी अच्छे इसके उस्दी उपयोग हैं और ना केवल ये इनसानों के लिए बलकि पसवू पकशियों के लिए सभी के लिए औस ये गुणों के लिए उपयोग माता है नेचुरल डाई भी इसके flowers से तयार की जाती है जो कि edible भी होती है आप उसका खाने के पधारतों में भी उप्योग में ला सकते हैं इस परकार से आज आपने जाना किस परकार आप इसको देनिक जिवन उप्योग में ला सकते हैं बीज के माध्यम से आसानी से इसका हम प्रोपेगेशन कर सकते हैं जानकारी को सांजा कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि सुबह 6 बजे आने वाली नई प्लांट की जानकारी आप नित्य प्राप्त कर सकें इन्हीं बातों के साथ आप से कल मिलूंगा एक नेवाद पर नाम नमस्कार